नमस्कार, वेरी गुड मॉर्निंग। मैं हूं DRYRAKHI, आप लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूं। बहुत समय पहले की बात है, एक गांव के अंदर छह अंधे एक साथ रहा करते थे। एक दिन उस गांव के अंदर एक बड़ा सा हाथी आया, लेकिन उनमें से किसी ने भी उस हाथी को नहीं देखा था। तो एक व्यक्ति बोला, हम देख तो सकते नहीं हैं, लेकिन आज हम हाथी को जाकर छू कर महसूस ज़रूर करेंगे। तो पहले वाला व्यक्ति बोला, ठीक है। छयों के छयों दोस्त एक दूसरे का हाथ पकड़कर धीरे धीरे हाथी को छूकर महसूस करने लग गए। आज उन्होंने पहली बार हाथी को महसूस किया था। फिर क्या था, सब अपनी अपनी जगह पर खड़े हो गए कि आज हम हाथी को महसूस कर कर देखेंगे। उसमें से जो सबसे पहले व्यक्ति था जिसने हाथी को छुआ, उसने हाथी को छूते ही कहा, मैं हाथी का जो उसने पैर छुआ, पैर छूते ही कहा, मैं समझ गया हाथी जो है खंबे की तरह होता है, क्योंकि उसने हाथी का पैर छुआ था। मैं बतलाता हूँ, हाथी एक पेड़ के तने की तरह होता है, दूसरे व्यक्ति ने कहा। तीसरे ने कहा, पहले हाथी के पैर छूते कि वो खंबे की तरह है। दूसरे ने कहा कि नहीं, वो तो एक पेड़ के तने की तरह है। तीसरे व्यक्ति ने उसकी पूंछ पकड़कर कहा, नहीं, हाथी एक रस्सी की तरह है। इस तरह से सब अपनी अपनी बहस करने लगे। तो अगला चौथा व्यक्ति बोला, नहीं नहीं, वो तो एक दीवार की तरह व्यक्ति है। पांचवा व्यक्ति बोला कि हाथी जो है एक पंखे की तरह है, क्योंकि उसने हाथी की सूंड को छुआ था। सब आपस में बहस करने लग गए कि हाथी इस तरह से है, हाथी पहाड़ की तरह है, हाथी दीवार की तरह, रस्सी की तरह है, सूंड की तरह। उनकी बहस इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि वो आपस में लड़ने लग गए। तभी वहाँ से गांव के कुछ लोग गुजरे, उसमें एक बुद्धिमान व्यक्ति था। उसने कहा, आप लड़ क्यों रहे हो? उसने बोला, नहीं, हाथी ऐसे, हाथी ऐसे, मैं देख नहीं सकता, मेरे को ज़्यादा पता है। उस बुद्धिमान व्यक्ति ने कहा, नहीं, ऐसा नहीं है, आप सब में से कोई भी गलत नहीं है, सब अपना अपना पक्ष सही रख रहे हैं, क्योंकि जिसने हाथी के जिस भाग को छुआ है उसने वैसा महसूस किया और वो हाथी को वैसा ही देख रहा है। तो आप अपनी अपनी राय बिल्कुल सही कह रहे हैं। हाथी का पंख, कान एक पंखे की तरह ही होता है, उसका पैर एक खंबे की तरह ही होता है, उसकी पेट एक दीवार की तरह ही होती है, मजबूत दीवार की तरह लगती है जिसे छेड़ा नहीं जा सकता। और हाँ, उसकी पूंछ किसी को एक रस्सी जैसी, मोटी रस्सी जैसी ही लगती है। लेकिन आपका सबका अपनी अपनी जगह पर सोचना बिल्कुल सही है, लेकिन हाथी सारे ही उस तरह से रूपों में है जिस तरह से आपने महसूस किया है। सबको बात समझ में आ गई, लड़ाई ख़त्म करके दोस्ती की तरह जैसे आए थे वैसे चले गए। दोस्तों, हम भी ज़िंदगी में कभी-कभी ऐसा ही करते हैं। आपको कोई अच्छा लगता है तो आपको उसके अंदर बहस कर कर अपने आप को सही साबित करने के लिए, नहीं ऐसा ही है, नहीं ऐसा ही नहीं है, क्योंकि आपने उस चीज़ का वही पहलू देखा होता है, उस इंसान का वही पहलू देखा होता है, लेकिन आपने उस इंसान का दूसरा पहलू नहीं देखा होता। कई बार हम गलत होते हैं, सामने वाले व्यक्ति को छः दिखता है क्योंकि वो सामने खड़ा है, और हम इस तरफ खड़े होते हैं तो हमें नौ दिखाई देता है। तो कई बार झुकने में समझदारी होती है। ज़रूरी नहीं है कि हर बार जो पहलू हम कह रहे हैं वो सही हो, लेकिन ये भी ज़रूरी नहीं है कि जो पहलू हम दर्शा रहे हैं वो गलत हो। मैं हूं DRYRAKHI, आपका स्वागत अभिनंदन करती हूँ। खुश रहें, मस्त रहें और कमेंट्स में जय माता दी ज़रूर लिखें। और नवरात्रों की तैयारी शुरू हो चुकी है। विक्रम संवत क्या लेकर आ रहा है? भूकंप लेकर आ रहा है, नौकरियां लेकर आ रहा है, या कुछ अच्छी बात लेकर आ रहा है? आज मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो डाली है, विक्रम संवत 2078 मस्ट वॉच। जय माता दी।